नमशकार दोस्तों, स्वागत है आपका एक वरफीश से हम इंडिया एजूकेशन यूट्व चैनल पे दोस्तों एक वरफीश से हम इंडिया एजूकेशन आपके लिए जोब से रेटिड अपडेट लेकर आया है इस वीडियो में जो है हम लोग आपके साथ non-faculty यानि कि non-teaching भरतियों से rated update ले किया है इसमें जो है National Institutes of Technology हमीरपूर की तरफ से एक recruitment notice से जारी किया गया है यह जो vacancies है regular basis पे इनकी तरफ से भरी जा रही है total number of vacancies की बात करें तो 84 vacancies जो है इनकी तरफ से out की गी है तो जिसमें की सबसे पहले vacancies की बात करें तो यह senior scientific officer या फिर senior technical officer की vacancy रहेगी दो पोस्टों के लिए यह भरतियां रहेगी level 12 की according लिए इनको सेररी दी जाएगी अगली जो पोस्टा वो technical officer की है दो पोस्टों के लिए भरतियां level 10 की सेररी दी जाएगी इसके बाद जो है दूसरी vacancies इनकी दरफ से निकाले गी है जो की केडर, ministry और higher level की vacancy रहेगी इसमें सुप्रिडेंट और personal assistant की vacancies निकाले गी है इनके लिए जो है experience मांगा गया है जूनियर और senior assistant के लिए भी experience मांगा गया है बाकी technical में बात करें तो technical assistant, junior engineer, SAS, library assistant इनकी vacancies आउट कीगी है और technical lower में जो है technician, senior technician, pharmacist की vacancies आउट कीगी है इसमें apply करने की जो last date रहेगी वो 10 जुलाई, 2023, 45 वेस तक रहेगी apply करने का जो mood रहने वाला है वो online रहेगा application fees की बात करें तो general, OBC, EWS की जो है साथे 700 रुपए application processing fees रहेगी, साथे 700 रुपए examination fees रहेगी तो total 1500 रुपए fees जो है इनको pay करनी होगी अगर आप SCST हैं या PWD हैं या women candidates हैं तो आपकी इसमें application fees नहीं रहेगी सिर्फ साथे 700 रुपए जो है आपको examination fees ही इसमें pay करनी पड़ेगी इसमें eligibility criteria के लिए जो है आप पूरी इसकी complete notification को download कर सकते हैं क्योंकि जब आप notification को complete को download करेंगे तब आपको पता चलेगा जैसे पर एक्जामपल junior engineering की दो poster थी तो category wise इसको कैसे वाइवर get किया गया है और इसमें जो qualification है वो क्या रखेगी है तो इस परकार से जो है आप सभी पोस्टों की जो qualification है इसको आप read कर सकते है essential qualification को आपको fulfill करना अनिवारे रहेगा desirable नहीं भी है अगर essential qualification आपके पास है तो आप इन पोस्टों के लिए apply कर सकते हैं तो दोस्तों इसकी complete PDF जो है हमने अपनी official website www.hemidashindia.com पे आपके लिए upload कर दी है तो आप वहाँ से भी download कर सकते हैं या फिर हमारे Facebook page Hem India Education पे आप सर्च करके Facebook पे वहाँ से भी इस PDF को download कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो चैनल को subscribe, bell button को जरूर कीजेगा ताकि आने वाले वीडियो भी आपके पास in time पहुंचती रहे फिलाल इस वीडियो में इतना ही, thank you for watching Hem India Education